अभी शिरीमान आनंद शिकारा के घर शिरीमान राजकुमार सैनी को वेलकम करने के लिए सभी सदस्य शिकारा साहिब के होम पे खरे हैं और उनके इंतजार में राजकुमार सैनी जी अभी पधारने वाले हैं ये सभी वेलकम के लिए शिकारा साहिब के घर पे हैं शेक्टर बारह आनन्द शिकारा सोनिपत अभी सिरी आनन्द सिंग शिकारा के घर राजकुमार सैनी जी आये हैं उनको सभी बंधू स्वागत करते हुए राजकुमार सैनी जी की स्वागत में शिकारा हाउश शेक्टर बारह में पॉत्वल, कि तक इन वो कैना इन हमाओ, लुप्निल कोम जर्याश्य थायस, एक जजाल से नहें वांचे, पूरीवर्मुनु बादोर्डूLoじ ही, आपे बादोर्ड़यो पॉर्मु सेमेर坂ल, म जर्ड़त का थेहां हमें दिन चितरा साहिब के साथ राजकुमार सानी जी उपस्थित हो रहा है मैंने ब्रष्टाचार के ओपर पुर्ण विराम लगा देंगे अभी एलेक्टरल बॉंड का ब्रष्टाचार आपने देखी लिया वह मेरा करना निपनता है जीतने चापे मारी होई सबी का तूरंत बीजेपी का निशाना जो है वो यही था के बड़ी-बड़ी कंपनियां जो इस देश के बच्चों को रोजगार देंगें सब के उपर एडी-स्रीवियाई के चापों से उनों ने इतना धन कठा कर लिया ड्रा ड्रा करके और फिर चापे के बाद जाना अप्ते तहदन के अंदर जो आना यह हफ्ता वजूली होई और एक कंपनी के उपर यह भी दिखाया गया लिस्ट में के चार-चार बार एक साल सब्सक्राइब करने के लिए और दूसरा ही तो जिसके उपर लोगों ने मुझे जातिवादी बोल दिया जबके मैं तो सो परसेंट आरेक्षन का पक्स धर था मैंने यह काफी लगवा था मेरे ख्यान में चात-पांच लात आपके अमने हैं हर घर पे पचाई के भाई अब प्रसेंट अर्चन की जुड़ता है हर जाती में पड़े लिखे लोग है नौकरी यां लिफ्टिट है और एक दो प्रसेंट नोकरी है देश में और उसके अंदर इतने पड़े लिखे हर जाती में सब को अपनी जाती का तो हिस्सा मिलना चाहिए यह सो पर सेंट की बात नह कि आइसे ही मैं ने लोगों के हगदारी और हिस्यदारी की बात की जोगों ने मेरे पर जाती का तारूब लगाए और यह खेल आप कि बीजेबी का जी सिसमी बीजेबी ने फैदा उठाने के लिए हरियाना में जो लुटती है तो जाट नो जाट कें यहांद करती है जब उतर परदेस और न्या एड यू यह ऌरतेSoft कर्के लिए दूगले अपने महाराश्टरों से लेगर के मणिपूर तक की यात्रा और किस्मिर तक की यात्रा में एक ही सब्द बार बार दो रहा है कि हम जातीगत समानता के पक्सदर हैं जातीगत जन करना करा के सभी का हिसा सुनिक्त करेंगे और इस जूठी और बेनकाब जो मकारी लोगों के उस बात का ध्यान रखते हुए कि अगर हम वही बात कह रहे हैं कि सब का हिस्सा सब को मिले इस देश में जो मेन मुद्द है बेरुजगारी महंगाई भरस्ता जार के उनको जो है उजागर करके और इस जो पाखंडी सरकार को हटा करके देश में आम जन के लिए एक पार दर से सरकार बढ़े इस बात के लिए हमने बाहर से जो पूरे देश में हम काम कर रहे हैं इस मुद्दे के अपर तो लगवद सो पार्टियां मेरे से जुड़ी होई हैं जिन में से 30-35 पार्टियां उस दिन मौगे पर पहुंच चुगी थी और बाकी के लोग भी अभी एक दो लोग लालच के बस या किसी टिक्टों के बस ये समर्थन दिया मदलब बिना किसी सवार्थ के बिना किसी कुमिटमेंट और शर्त के हमने कहा कि जब आप कह रहे हो कि हम समाजिक समरस्ता और बरादरी और समानता लाएंगे तो फिर अलग अलग मंच्चों पे खड़े मैंने 35 पार्टियां मैंने कहा कि देश में लगव सो राजनितिक दाल चोटे बड़े मेरे साथ जुड़े वेयां पूरे अलग अलग स्टेटों में वह सभी सुपात क्या पक्षिदार्थ हैं और उन्होंने राजकुमार चेड़ी को कनविजनर बनाके भातिया पिछड़ा देखें वो तो सिर्फ राजकुमार चेड़ी ने जैसे ही यह वाज कमजोर तबगे की दलतों फिश्ड़ों की उठा रखी थी तो पिछले दिनों जीन में एक सेड़ी स्मेलन हुआ था उस समेलन में वह बिजबी वाड़न किया था और उस समेलन में जैसे ही मिने नहुंग तो उसमें जो रुजहान था वो पब्लिक का उसे दस मेंट की स्पीश के पर इतना अग्रेक्सिव था वहां सारी मेडिया थी तो लोगाने मनौलाद खटर को पताया होगा कि यह प्रतेसरत एक्सके जोंजने से लोग राजी नहीं है और मनौलाद खटर के खलाफ हैंटीं क कि किसान नराज मनौलाद खटर से सारे सरपंचन नराज जो उनको काम करने का मुझा ही नहीं सरी नंक से मिला वो तो अफसनों ने यूज किया सारे सिस्टम को और ओल्ड पेंशन्स के वाड़े बेर कच्छे करमचारी और सफाई करमचारी यह सारे के सारे वरगा सड़क में तो मनौलाद खटर को विजेवी कैसे हटाए इस उनको हटाने के एंगल से यहां राजमार सेनी का इलाज करने के लिए जो है ना ओबीस इसके साथ जुड़ा हुआ है कहीं जैसे ही सोनी बद से ख़बर मीडिया में चलाई किसी ने कि राजमार सेनी कांग्रेस के मद्द्द से जो है यहां सुनी बद में किनॉल लड़े का इतने में बीजेवी की पसीर ने चूट गए जी और उन्होंने आनन फानन में रात को इंडोर मिटिंग की दुशेंद चुटाड़ा के साथ कि भाई आप का मुद्दा है विधान सभा आप विधान सभा में हमारे साथ हो ले ना तुबारा हम आपको ले लेंगे लेकिन अभी आपका लोकसभा मुद्दानी और आप बस नज्दीग से जो है ना ये बोल जाके चलता हम है कि वीजेवी ने मेरे साथ धोका किया है ताकि आपको सेम्ती और हमदर्दी मिले और हुटा के बोट चटे और दूसरे नमबर म तो यह कहीं कांगरस में जा गया उदर गागर्याफ बना गया मारी दस सितना जो हमने जित्ती वो फोना दे तो इसी के समाथ से चीव मिनिस्टर बनाए तो मैंने उनका वेलकम इसलिए कर दिया कि कम से कम तुम्हें अब सम्झ में आ गया कि इस कमजोर दबगे के बिना सरका मारब नहीं चला सकते और नहीं कोई सीटी जी सकते और और एक आगरी पहिंतरा उनका ये था उसी दन लेक्टरोल मौन पर वो आया था फैसला सुप्रीम कोट का वो फैसले को कहीं जंता की नजरों में वो फैसला ना पड़े तो खर्याना में बड़ा राजीतिक फेर बदल वो खबर उस खबर के दिख्टे भूसों और एक तीर में पांच इनसाने साथ कि मुला गोटर डिविजन जाट्टों का राज मौहार सेनी के माध्यम से ओव ये ओविची को नायब सेनी को चीव मिनिस्टर मना करके ओविची वोट लाइट वो शाले ना राज मौहार सेनी क को रोपना और किसरा मनौलाल खटर के एंटीन कंबेंसी से बचना और एलेक्टरल बांड के सिस्टम से बचना तो यह सारा खेल था राजकोबार सेनी कहां से चुनाव लड़ने की कवायद है वो शुरू करने जा रहे हैं क्या सोलीपत से चुनाव लड़ सकते हो देखिए म मैं विरोधा भाक्त मैं कभी शुनाव ना लड़ा पहले मैं कभी किसी के पास आत्रतिक मांगने हैं मेरा अपना यह दर सम्मन में हो लड़ों नहीं तो कंट्रवर्शल मैं इसे लिए नहें लड़ा कि लोगों में हो गई वो पात मैंने जो बात आज तक इसी इन्वी यही यह जो कमजोर वरकी खाली पड़िया लेगरों की सर्कार ने लगाई लगा तो आप तो थो तो देखिए आप इस गड़बंदर मैं जो एना नेशनल लेवल पर काम करता हूं और आज भी मैं अपने कड़बंदर के लिए काम कर रहा हूं कि नौ लड़ना मेरा वो नहीं है कि मैं विजान सब्सक्राइब लड़ने का पस्दार हूं लेकिन अगर कांग्रेस को सिटें जीतनी हैं फिर हमें कांग्रेस को यूनेनी मसली कहीं से भी लड़बना चाहिए ताक लेकिन हमारे देश में कांग्रेस पार्टी के जिसने भी चीमनिश्टर बने वो लोगजबा की लड़ाई में लड़ रहे हैं वो मुख्या मंतरी की लड़ाई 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 हैं समस्चा यह है कि जब तक हम लोगजबा हर्याना में पहले नहीं जिस्ते हैं जिदर लोगजबा चली जाती है उतर विदान सबस्च जली जाती है हमें सबसे प्राल है आप पी कोब्रेसी जो नेटा है राहूल गांदी है पेंदर सिंगुदा है फिर जो कुमारी शेयल चाहिए जो लडातार है मुख्या मंत्रीपत की वोड़ में है वो नहीं बना पारी उनको को क्या नसीयत है आपकी तरफ के वह किसी को नसीयत देने लिए कोई अच्छी बात कह दी कांग्रेस कि हम जाती का समन्वेह करेंगे हमने दूसी के एंगल से मत्वत दिया भाई जैतों चिक तूटके तड़बे चाठने होंगो तो दोस्याना सब के बैर पकड़ता भी रहा का वो मेरा प्रपोजर नहीं है ना मैं इस काम के लिए वह गया बाकी रही बाकी है अगर इनको दस सीड जीतनी है तो मैं इतना मेरत है कि बाई तुम अगर मतलब 50% बुटां सारे पोगे तुमा 50% कल लप वह सकता हूं इतनक मैं तुम रखता हूं मैं ज्यादा पलफ मारने आपके रिदेवि नायव सैनिज साब बीसी का सिया बना लिया आत्र नायव सैनि जी ने बीसी की कभी अवाज उठाई नहीं तो बीसी गोट बेंक कैसे फुस हो जाएगा एक बाद उताए मेरे को सबी पार्टियों को तित्रबटेर चाहिए नेता चाहिए जो आवाज उठ लिए जो पार्टियों को लीटर नहीं कोई चाहिए जो जो फिर नेता नेता ने अपना दूसरा मांजी बनाया और रुदर चनी बनाया तो पहले अईसे तो चलता है लेकिन हम इतना बतादें के बीजेपी को ये सब्सक्राइब को कैसे सब्सक्राइब और सबसे और उपीसी में ध। वहां जिकूरजंत तक समक्ना जो जो इसी को नुו भाट बातुब ति लेकिन हमें उसमक्रति बात भाएई कर दो सब्सक्राइब सब्सक्राइब